बलिया में मद्रप्रदेश के मुख्या मंत्रे शिवराज सिंग चोहान 19 दिसंबर को बलिया दोरे पर रहेंगे जहां वो बलिया टीटी कॉलिज के मैदान से जन विश्वाश यात्रा को हरी चंडी दिखाएंगे साथ ही जन सभा को संबोधित करेंगे आपको बता दें कि पुरवांचल के 60 विधान सभाद से होकर ये जन विश्वाश यात्रा पहुंचेगी जहां उन्हें दिसंबर को जन विश्वाश यात्रा की बलिया रात्री में विश्राम होगी और 20 दिसम्बर को बलिया से मौट जनपत के लिए जन विश्वाश यात्रा रवाना होगी तो आपको बता दें कि आज उत्तरप्रदेश में कई जिलों से ये यात्रा जो है निकलनी है और सभी जगा पर अलग-अलग तमाम बीजेपी के बड़े-बड़े नेता पहुंच करेस यात्रा को हरी जनपत करेंगे जिसी कड़ी में आपको बता दें कि बलिया दोरे पर आज मंद्रप्रदेश के मुख्या मंद्रे शिवराश सिंग चौहान है क्योंकि वहाँ पर वो जन विश्वाश यात्रा को हरी जनपत करेंगे गाजवाद में शादी कारक्रम के दौरान दुलन पक्ष के लोगों ने दुलह की जम कर पिटाई कर दी जा रहा है कि दौरा पहले से ही शादी शुदा था जिसके बाद इस बाद की जानकारी होने पर लड़की पक्ष के लोगों ने दुलह की खूप पिटाई की क्योंकि जानकारी उन्हें ये मिली के लड़का पहले से ही शादी शुदा था और इस बात की जानकारी उसने नहीं दिया और दुबारा से शादी वो करने जा रहा था जिससे गुसा आए दुलहन पक्ष के लोगों ने मंडप में ही दुले को जम कर पिटा ये तस्वीए भी आप देख सकते हैं किस तरह से दुले की जम का पिटाई की जा रही है सामुदाएक स्वास्ते केंडर करनल गंज परिसर में दवायों के जलानी का मामना सामने आया है दरसल लोगों के बीच चर्चा का विशय ये बना हुआ है आपको बता दें कि इन दिन हो एक वीडियो वारल हो रहा है जिसमें स्पताल परिसर में दवायों का ठेर जलता दिख रहा है जो स्वास्ते भाग पर सवाल या निश्वान खड़े कर रहा है वहीं इस पूरे मामले में CHC अधिक्शक डॉक्टर सुरेश चंडरा का कहना है कि यहां दवायां उनके अस्पताल की नहीं है तो यह आपको बता दें कि गॉंड़ा में स्वास्ते भाग पर यह सवाल खड़ा हुआ है दरसर कूरे में यह दवाया जलते हुई नजर आई है जिसके बाद से ही लगातार यह मामला तूल पकरता जा रहा है वहीं आपको बता दें कि अधिक्शक का कहना है CHC के कि यह दवायां उनके अस्पताल की नहीं है लेकिन तस्वीर आप देख सकते हैं कि तरह से भारी मात्रा में दवायों को नश्ट किया जा रहा है जैसा कि बताया जा रहा है कि यहां पर कुछ दवायां जलाई गई है उस प्राग्रम मुझे यह कहना है कि हमारा एनम सेंटर जो हमारे दूसरे गेट पर स्थित है तो वहां पर कुछ दवायां कुछ द्रोगों द्राद में फेकी गई थी हमारा वहां कूड़ा जलाया जा रहा था और उस कूड़े में कुई लोगों दवाईया फेकी अब वो दवाईया अमारे अस्वताल की नहीं है इसलिए इस बारे में कुछ नहीं कह सकता अब यह मुझे नहीं मालूम क्यों कि यहां साथ-ाट मेरकर इस्टोर हैं उनकी दवार एक्सपायर हुदी तो भी कहीं फेज सकते हैं तो इसलिए हमने देखा तो है नहीं इसलिए लांचा नहीं लगा सकता ओमिक्रॉन को देखते हुए के इंद सरकार ने सभी राज्यों को आवश्यक दिशन निर्देश दे दिये हैं यूपी के कानपूर में भी ओमिक्रॉन से निपतने के लिए स्वास्ते भाग पुरी तरह से तयार हो चुका है आपको बता दें कि कानपूर द्याहात में अधिकारियों को आवश्यक दिशन निर्देश भी दिये हैं तो ऐसे में आपको बता दें लगातार उत्तप्रदेश में भी अब अलर्ट जारी कर दिया गया है ओमिक्रॉन को लेकर क्योंकि उत्तप्रदेश में भी ओमिक्रॉन की एंट्री हो चुकी है गाज़ेबाद भी दो मामले मिल चुके हैं उसके बाद उमी क्रॉन को लेकर अब कानपुर देहात में स्वास्ते भाग पुरी तरह से अलर्ट हो गया है साथी आपको यह भी बता दें कि जॉइन डिरेक्टर ने अधिकारियों को दिशन निर्देश दिये साथी अस्पताल में जाकर तैयारियों का जैज़ा भी लिया कराए गया और वहां पर जो भी इंस्ट्रुमेंट बगहरा आए थे उन सब को देखा लोग ट्रेनिंग लोगों को भी देखा तो हमें तो काफी अच्छा था यहां पर रुकेंगे एक छूटे से ब्रेक के लिए लेकिन खबरों का सिलसे आल लगाता जारी है देखते रहिए नियूस वर्लिंग की आप